जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर माह के दो दिन 16 दिसंबर और 17 दिसंबर के कुंभ राशिफल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए दिसंबर माह के ये दो दिन कैसे रहने वाले हैं, जानेंगे इन दो दिनों के बारे में सब कुछ विस्तार से। आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, आपका व्यापार कैसा चलेगा, आपका प्रेम जीवन कैसा होगा, नौकरी कैसी होगी, पारिवारिक जीवन कैसा होगा और प्रेम संबंध कैसे होंगे। तो आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास ही बने बेल के आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो चलिए जान लेते हैं कि इन दो दिनों में कौन सी तिथि होगी, ग्रह नक्षत्रों की स्थिति कैसी होगी, कौन सा नक्षत्र बनेगा, योग क्या बन रहा है और चंद्रमा की स्थिति और सूर्य की स्थिति, सभी नक्षत्रों की स्थिति आपके लिए किस तरह के योग बनाएगी। तो 16 दिसंबर की बात करते हैं। कृष्ण पक्ष की पंचमी तिथि है और अश्लेषा नक्षत्र रहेगा। इस दिन वैधृति नाम का योग बनेगा सुबह तक, उसके बाद विषकंभ नाम का योग बनेगा। ये सोमवार का दिन है और चंद्रमा कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में प्रवेश कर जाएंगे। इस दिन सूर्य का भी राशि परिवर्तन है। 16 दिसंबर सूर्य भी वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में प्रवेश करेंगे और ज्येष्ठ नक्षत्र से निकलकर मूल नक्षत्र में प्रवेश करेंगे। तो ग्रहों में काफी बदलाव इन दिनों में देखने को मिलेगा। ग्रह ग्रह परिवर्तन होंगे जिसका असर सभी लोगों पर पड़ेगा। 17 दिसंबर कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है, मघा नक्षत्र है सुबह तक, उसके बाद पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र लग जाएगा, प्रीति नाम का योग बनेगा। मंगलवार का ये दिन है और चंद्रमा सिंह में है और सूर्य धनु राशि में मूल नक्षत्र में पहुंच चुके हैं। तो अब इन्हीं ग्रह नक्षत्रों के आधार पर हम जानेंगे कि ये जो दो दिन हैं ये किस तरह से आपके विशेष रह सकते हैं, क्योंकि इन दिनों में नक्षत्र के साथ ग्रहों का परिवर्तन भी काफी मायने रखता है, जो आपके जीवन पर इस समय प्रतिकूल प्रभाव डालने वाला है। तो इस समय जो आपके घर के बड़े बुजुर्ग हैं, आपको उनके साथ कुछ समय जरूर बिताना चाहिए। वो चाहे आपसे कुछ कहें या ना कहें, लेकिन वो भी आपका साथ चाहते हैं, आपसे प्रेम करते हैं। इसीलिए आप अगर उनके साथ कुछ वक्त बिताएंगे, उनकी सेहत के बारे में पूछेंगे, ये जानने की कोशिश करेंगे कि उन्हें किसी चीज़ की आवश्यकता तो नहीं है, उन्हें कोई परेशानी तो नहीं है, तो आपके लिए ये इन दिनों का सबसे बड़ा कार्य होगा। अपने घर के इन प्यारे से सदस्यों के साथ समय बिताना आपको बहुत अच्छा भी लगेगा और इस चीज़ का आपके ऊपर प्रतिकूल प्रभाव भी पड़ेगा। तो इस कार्य को आप करके ज़रूर देखें।
इसके अलावा हम अगर आपके व्यवसाय के और आपके करियर की बात करें तो ऑफिस जाने वाले लोगों के लिए ये दिन बड़े ही अच्छे रहने वाले हैं। आपको इन दिनों में जिस पदोन्नति का इंतजार था वो पदोन्नति मिल सकती है। हालांकि चंद्रमा की स्थिति आपके लिए यहाँ छठे सातवें स्थान में बनी हुई है और सातवें स्थान में चंद्रमा अच्छे फल देते हैं, मिला जुला परिणाम देते हैं, लेकिन उसके अलावा भी सूर्य का राशि परिवर्तन है, ये नक्षत्र इतने अच्छे बने हुए हैं जिससे आपको पदोन्नति का लाभ मिल सकता है या आस आपके आसपास कोई ऐसी खुशखबरी आपको मिल सकती है। तो आपके लिए जो विद्यार्थी हैं उनके लिए बहुत अच्छा दिन है। उन्होंने जो मेहनत की है उसका शुभ परिणाम उनको मिलने वाला है। जहां तक करियर का सवाल है तो कुल मिलाकर आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। अपने करियर को लेकर आप अपने करियर के बारे में अच्छे निर्णय ले पाएंगे। आपकी जो सोचने समझने की शक्ति है वो बेहद अच्छी इस समय कही जा सकती है। थोड़ा मानसिक तनाव आपको ज़रूर हो सकता है, चिड़चिड़ापन थोड़ा हो सकता है, लेकिन उनका असर इतना नहीं होगा कि वो आपके काम को बिगाड़ सकें या उनकी वजह से आपका कार्य रुक सके। अगर आप अपने व्यापार को फैलाना चाहते हैं तो इन दिनों में कुछ नए संपर्क बनाइए और ये जो नए संपर्क बनेंगे ये आपको भविष्य में कमाई के नए साधन बन सकते हैं। नए लोगों से मिलना, नई चीज़ों को सीखना, इन चीज़ों पर आप ध्यान देना शुरू करिए। आप अपने व्यवसाय को बढ़ाना चाहते हैं तो क्यों नहीं आप अपनी साझेदारी या साइड व्यापार के तौर पर कुछ करते हैं। आप कुछ ऐसा काम करें जिसे आप अपने इस पर्टिकुलर काम के अलावा भी आप छोटा मोटा ऐसा कार्य कर सकते हैं जो आपका साइड बिजनेस कहा जा सकता है, आपकी साइड इनकम कही जा सकती है, पार्ट टाइम जॉब की जा सकती है। ऐसे बहुत से काम हैं, तो इन चीज़ों की तरफ आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए। शाम होते होते आपने आप कुछ ऐसा कर जाएंगे, यकीनन यकीन मानिए कि आपको उसकी बेहद खुशी होगी और उससे ज़्यादा आपके परिवार को खुशी होगी। इन दो दिनों में आप कोई ऐसा कार्य करने वाले हैं या कहें तो ऐसी खुशी आपको मिलने वाली है कि जिसकी आपको इतनी खुशी होगी कि पूछिए मत। अपनी आर्थिक स्थिति को दृढ़ बनाने के लिए, अच्छा बनाने के लिए आप नए नए उपायों के बारे में, नई योजनाओं के बारे में भी सोचेंगे। इस समय आपको अपने व्यापार से जुड़ी हुई कोई यात्रा भी करनी पड़ सकती है और आपके कुछ बड़े लोगों से संपर्क भी बनेंगे। शिक्षा प्रतियोगिता में अगर आप प्रयत्न कर रहे हैं अपनी शिक्षा को लेकर और इस समय किसी आप प्रतियोगी परीक्षा में बैठते हैं तो आपकी मेहनत रंग लाएगी। इस समय जो पुरानी समस्याएं थीं उन पर आप विजय पा सकेंगे। आपका जो मन होगा ना वो काफ़ी प्रगतिशील विचारों से प्रभावित होगा, यानी आप खुद से ही मोटिवेट होंगे और ये जो आप मोटिवेट होंगे ये आपके अंदर सकारात्मकता का वास करेगा।
आप जो परिश्रम करते हैं उसका मनोवांछित तो परिणाम अगर आपको अभी नहीं मिलता है, आपको कम परिणाम मिलता है तो हताश नहीं होना है। आने आने आगे आने वाला समय इन कार्यों को आपको अच्छे से आपको बढ़िया परिणाम मिलने वाले हैं, जिससे आप खुश हो जाएंगे। तो ये जो समय होगा ये आपके मन में सुख और उत्साह की वृद्धि करने वाला समय रहने वाला है। इस समय आप आ, कुछ पार्टीज में भी जाएंगे। इस समय किसी समारोह में, सामाजिक समारोह में, शादी विवाह में जाने का योग भी है और वहाँ जाकर आप खूब एंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि वहाँ जाकर आप अपनों से मिलेंगे और उनके साथ मिलकर काफ़ी एंजॉय करेंगे। इस एंजॉयमेंट के दौरान आप कुछ क्रिएटिव भी हो सकते हैं। आप कुछ ऐसे आइडियाज़ भी लोगों के सामने पेश कर सकते हैं जिससे आपको नई पहचान मिले। आप इस समय आ, किसी चीज़ पर ज़्यादा ध्यान देंगे और वो होगी आपकी जेब। आप इस इस चक्कर में रहेंगे कि आप किस तरह से लोगों से मिलकर कुछ ऐसा काम शुरू कर सकते हैं जिससे आपको आगे आने वाले समय में प्रॉफिट होने लगे। तो ये सोच अच्छी है, आप सोचें और कुछ काम करने के बारे में आपको ध्यान देना चाहिए। तो इस समय जो है आपकी हर खुशी आपका साथ देगी। आप जो भी आप खुशी पाना चाहते हैं वो आपका साथ इस समय ज़रूर देगी। बस आपको कोशिश करनी है और ये कोशिश कुंभ राशि वाले बखूबी जानते हैं। संतान की तरफ से अच्छे समाचार आपको मिल सकते हैं, कुछ खुशी का खुशी की बात आपको मिल सकती है जिससे उत्साह आपका बढ़ेगा। रुके हुए कार्य पूरे होंगे। पारिवारिक संबंध आपके मधुर बनेंगे, प्रगट बनेंगे, घर में सुख शांति का वास होगा। रोमांस की दुनिया में आज आपको ऐसे व्यक्ति से मिलना होगा जो आपको लगेगा कि हाँ वो आपके जबरन पैर खींच रहा है। ये आपको कुछ ऐसा भी लग सकता है कि परियों की कहानी हो, लेकिन यथार्थ को जमीन पर लाना है और जमीन पर ही रहना है। तो अगर आप नया प्रेम संबंध शुरू करना चाहते हैं तो इसकी शुरुआत करने से अभी आपको ज़रूर रुकना होगा। अभी आप नया प्रेम संबंध शुरू ना करें तो अच्छा है। वैवाहिक जीवन का पूरा आनंद लेंगे और वैवाहिक जीवन का आनंद लेने के आपके पास मौके भी बहुत हैं। तो ये जो समय होगा ये कुल मिलाकर बहुत ही अच्छा समय आपके लिए होगा। आपके लिए आपकी सफलता के द्वार खुले हुए हैं, बस आपको काम करने की देर है। कहते हैं ना कि जैसी करनी वैसी भरनी, यानी जैसा आप करोगे वैसा आपको मिलेगा। तो काम कीजिए, चीज़ों पर ध्यान दीजिए, फोकस कीजिए, उसका रिजल्ट आपको ना मिले तो बताना। छोटे मोटे विवाद हो सकते हैं, उन विवादों की तरफ ध्यान ना दें। कैसे विवाद आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते। बस अपने खुद के काम पर ध्यान दें, अपने परिवार पर ध्यान दें।
अपनी सेहत को लेकर छोटी मोटी परेशानियाँ दिखाई दे रही हैं, यानी कुछ मौसमी बीमारियाँ थोड़ी सी यहाँ परेशान कर सकती हैं, तो बहुत बड़ी परेशानियाँ नहीं हैं, मौसमी परेशानियाँ ही हैं जो थोड़ा परेशान कर सकती हैं, लेकिन इनसे आप आसानी से निकल जाएंगे। समय पर योग आपको करना इन सभी चीज़ों से बाहर निकाल देगा। ये जो दो दिन हैं ये आपके जीवन में कई तरह की सौगात लेकर आने वाले हैं और इन दिनों में 16 दिसंबर सूर्य का राशि परिवर्तन भी होने वाला है और ये जो सूर्य का राशि परिवर्तन है ये आपके बारहवें भाव में होगा। तो बारहवें भाव जो होता है वो खर्चों का भाव होता है, तो खर्चों में वृद्धि आपके लिए सूर्य के परिवर्तन से देखी जाएगी, लेकिन इस गोचर से आपको बेहद अच्छे योग भी आपके लिए बन रहे हैं जो आप आपके लिए दूसरों की भावनाओं को बनाने के लिए आप, आप बेहद भावुक के समय रहेंगे, प्रेम करने वाले रहेंगे, अपने शादीशुदा समय का आनंद लेने वाले रहेंगे। और इस गोचर के दौरान आपको कामकाज के सिलसिले में अनचाही यात्राएं भी करनी पड़ सकती हैं और लाभ, भविष्य में लाभ इस गोचर के दौरान आपको मिलने वाला है। ये महीना जो इस सूर्य के गोचर का है आपके लिए अच्छा साबित होने वाला है। कहीं कहीं सावधानियां भी रखनी है, लेकिन हम इसका पूरा निकालें तो ये गोचर आपके लिए अच्छी सौगात देने वाला है। अगर कुछ परेशानियों को, मानसिक तनाव को हम छोड़ दें तो बहुत अच्छा ये समय रहेगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना।